पानी निकासी के लिए नालिया नहीं होने के कारण घरों से निकलने वाला सारा का सारा पानी घरों के बाहर भरा रहता है जिससे कारण शेत्र में मच्छर पनप रहे हैं गुरुवार को शेत्रवास ने नगर परशद प्रशाशन के खिलाप आकरोश अताते हुए विरोध प्रदर्शन किया शेत्रवासी नौरत मल चोहा ने बताया कि करीब एक दशक पुर्व शीराम तथा आजात कोलोनी विक्सित हुई लेकिन अब तक दोनों कोलोनियों में मु गुद तथा रास्ते के किनारी भरे पानी में मच्चर आदी पन अपन अपने हैं जिसे बच्चे तथा बुज़ुर्ग बिमार हो रहा हैं विरोध प्रदर्शन कर रहे शेत्रवासुने नगर परशित प्रशाशन से शेत्र में नालियों का निर्मान करवाने की मांग की है विरोध प्रदर्शन के दुरान प्रकार शकरवाल, भवरलाल कुमावत, दिलिप कुमार सेन, प्रदीब जैन, लाली देवी, भमरे देवी, विमला देवी, मोना, दुर्गा, रेखा, शीला कमर, विमला सेन तथा मयार देवी आदी शामिल थे को एक लेडिस गिर गई और हमां आपस में परोसियों के जगड़ा होने लग दिया, आने वाले समय में ऐसा हो सकता है, हम एक दूसरे के सिर्फ होड़ देए, पानी के चक्कर में, हम जारे कितिवार नगर परिसक जाके आगए, एश्डेम साब के बाद जाके आगए, और इसक केक और पैस्ट्री आपके बर्दे पार्टी वे यादगारुट सबों के लिए प्राकृतिक रंगों से बनी एगलेस केक, लव केक, स्ट्रॉबरी केक, चोकलेट केक, रैड वल्वेक केक, चीज केक, बॉलनेट केक, शुगर फ्री केक और भी केक की अनेक वराइटिया, साथ बैठने की उत्तम्यविस्था, बैद्दे और पार्टी के लिए हॉल की पहता स्विधा के साथ, तो आज ही चले आए, खुशी केक और पैस्ट्री आरिहन कॉम्टेक्स के पास, कॉलेज रोड ब्यावर, मुबाइल नमबर 9190103504